Hello everyone, आज से हम Class 6 के लिए Science की सीरिज स्टार्ट कर रहे हैं इसमें हम Science के सभी 16 chapters को complete करेंगे आज हम स्टार्ट करेंगे Chapter No.1 Chapter No.1 को स्टार्ट करने से पहले Science को study करते हुए आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उसके बारे में एक मिंट discuss कर लेते हैं Science को कभी भी रट कर याद नहीं किया जा सकता Science को हमेशा समझ कर किया जाता है आप जितना Science को समझोगे उतनी ही आपकी understanding अच्छी होगी और साथ ही में questions को याद करने में और उनको ज़्यादा लंबे समय तक याद रखने में भी आपको मदद मिलती है Science में हमेशा एक topic दूसरे topic से connected होता है इसलिए जब हम इन chapters को करेंगे तो हम देखेंगे कि एक topic दूसरे topic से कैसे connected है और इन से जो question हमें पूछे जाते हैं उनका answer हम कितनी असानी से डूंड पाते हैं तो इसी के साथ start करते हैं chapter number one chapter का नाम है food where does it come from पहले इसको समझते हैं कि इसका मतलब क्या है जो भोजन हम खाते हैं वो भोजन कहां से आता है what did you eat at home today आज आपने घर पर क्या खाया यह आपके लिए first question है find out what your friend eat today आज आपके friend ने क्या खाया यह आपके लिए second question है did you eat the same kind of food yesterday and today क्या आपने आज और कल दोनों दिन एक ही तरह का भोजन खाया था इसका answer भी आपको दूणना चाहिए यह आपके लिए third question था और last question है we all eat different kind of foods at different times is not eat क्या हम अलग-अलग समया पर अलग-अलग तरह का भोजन नहीं करते यह आपके लिए last question था इन चारो questions के answer आपको जुरूर देने चाहिए food variety activity 1 ask your friends in the school about the items they would be eating during a day school में अपने दोस्तों से पूछो कि वो एक दिन के दोरान कितने परगार की items खाते हैं see if you can also get this information from friends staying in different states of haryana देखो अगर आप यह information अपने उन दोस्तों से भी ले सकते हैं जो भारत के और अलग states में रहते हैं इसका मतलब है मान लीजिए आप रहते हैं हaryana में और आपका कोई friend या आपका कोई relative पंजाब में रहता है तो आप phone करकर उन से भी information collect कर सकते हैं List all the items in your notebook as given in table 1.1 जैसा कि table 1.1 में दिया गया है उसी तरीके से एक list अपने notebook में बना कर इन सभी items को उसमें लिखो for as many friends as possible जितने ज़्यादा दोस्तों का आप ये data collect कर सकते हो उतने ज़्यादा दोस्तों का ये data आपको collect करना है मैं बताता हूँ कि table 1.1 में आपको क्या लिखना है What do we eat? हम क्या खाते हैं? यहाँ पर list दे रखी है जिसमें एक तरफ लिखा हुआ है name of the students या friend दूसरी तरफ लिखना है food items eaten in a day यानि एक तरफ तो आपको अपने friend का या अपने relative का नाम लिखना है और दूसरी तरफ उसने जो जो एक दिन में खाया है उस उन सभी items के नाम लिखने है इस तरीके से आपको ये list maintain करनी है there seems to be so much variety in the food that we eat जैसा कि जब हम ये table बनाएंगे 1.1 तो हम देखेंगे या आप देखेंगे कि जो food items है वो बहुत ज़्यादा परकार की होते है variety का मतलब होता है काफी ज़्यादा उसके अंदर मतलब अलग-अलग चीज़े होना तो हम देखते हैं कि food बहुत टाइप के होते हैं यानि बहुत ज़्यादा variety है food के अंदर what are these food items made of अब question यह आता है कि जो ये food items है ये बनती किस चीज़ की है think about rice, cooked at home ये इसका मतलब है कि जो चावल है उसके बारे में सोचो जिसे हम घर पर बनाते हैं यानि जो चावल हम हमने घर पर बनाया है पका कर उसके बारे में सोचिए we take raw rice and we take raw rice and boil it in water हम कच्चे चावल लेते हैं और उसे पानी में उबालते हैं just two materials or ingredients are needed to prepare a dish of boiled rice इसका मतलब है कि सिर्फ दो material से या दो ingredients से ingredient का मतलब होता है किसी एक चीज़ को बनाने के लिए जितनी भी अलग-अलग items की हमें जरूरत पड़ती है उसे उस चीज़ के ingredients कहते हैं जैसे यहां पर चावल बनाने के लिए हमें कच्चे चावल और पानी की जरूरत होती है तो boiled चावल का मतलब होता है उबले हुए चावल बनाने के लिए हमें सिर्फ दो ही ingredient की जरूरत है पानी की और चावल की On the other hand, some food items are made with many ingredients और जब की कुछ जो items है वो ऐसी होती है जिन को बनाने में दो से ज़्यादा ingredients की जरूरत होती है To prepare vegetable curry जो vegetable curry होती है उसको बनाने के लिए हमें We need different kinds of vegetables, salt, spices, oil and so on उसको बनाने के लिए हमें अलग-अलग परकार की सबजियों की, नमक की, spice होते हैं मसाले, oil and so on और भी बहुत सारी चाज़ों की जरूरत होती है Activity 2 Choose some of the items you listed in table 1.1 जो items आपने 1.1 में लिखी हैं, उनमें से कुछ को choose करो and try to find out what ingredients are used to prepare these और discuss करकर ये खोजने की कोशिश करो कि इनके ingredients क्या है यानि ये जो items इनको बनाने में किन-किन चीजों की जरूरत पढ़ती है by discussing with your friends and elders at home अपने दोस्तों से और अपने घर में बड़ों से पुछ कर इसके knowledge प्राप्त करो list them in table 1.2 और इन ingredients को table 1.2 में लिखो some examples are given add some more items to this list खुछे examples वो table 1.2 में दे रखे हैं उसको देखकर और एक दो चीज़ इसमें add करो table 1.2 food items and their ingredients ये एक तरफ इसमें food item लिखी हुई है और दूसरी तरफ ingredient लिखे हुए है तो रोटी के लिए जो ingredient है वो है आटा और water जो दाल है उसको बनाने के लिए pulses की जूरूरत पड़ती है pulses कहते हैं दालों को ही pulses कहते हैं जितने भी दाले होते हैं तो इसके लिए प्लसेश की जरूरत पड़ती है वाटर की जरूरत पड़ती है साल्ट की ओईल या घी और स्पाइसी यानि मसालों की जरूरत होती है कि वट्ट डूवी फाइंड जो टेबल वन पाइंट तू है उससे हमने क्या खोजा क्या आपने यह पाया कि जो कुछ इंग्रिजेंट्स है वो बहुत सारे फूड आइटम्स में कॉमन यानि उन सब में सेम तरीके से यूज होते हैं से हमने उपर देखा था वेजिटेबल करी और नीचे देखा था दाल इन दोनों को बनाने के लिए स्पाइसी की जरूरत होती है यानि यह इन दोनों में कॉमन है तो बहुत से इंग्रिजेंट्स होते हैं जो बहुत सारे फूड आइटम्स में कॉमनली यूज किये जाते है इसके बारे में अपनी क्लास में डिसकस करूँ तो वेर डू दीज इंग्रिजेंट्स कम फरूम जो यह इंग्रिजेंट्स है अब कॉश्चन सबसे पहले हमने कॉश्चन किया था कि जो फूड आइटम्स है वो किन से बनती है उसका अंसवर हमें मिला कि वो इसके बारे में हम डिसकस करेंगे अब इसके बारे में हम डिसकस करेंगे इंग्रिजेंट्स हमने टेबल 1.2 में लिश्टिड की है यानि लिखे हैं उन में से कुछ का सोर्सिज निकालना ढूंड़ना बहुत असान है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल फॉर इंस्टांस एक्जेंपल के लिए फॉर इंस्टांस का मतलब होता है फॉर इक्जेंपल उधारन के लिए जो फ्रूट्स है और वेजिटेबल है वेर डू दे कम फरॉम जो फ्रूट्स है और वेजिटेबल है वो कहां से हमें मिलते है plants of course अवश्यक ही प्लांट से यानि पक्के तोर पर हम कह सकते हैं जो fruits हैं और vegetables है वो हमें पेड़ पोजों से यानि प्लांट से मिलते हैं of course का मतलब होता है पक्के तोर पर यानि अवश्यक अवश्य ही यह हमें प्लांट से मिलते हैं what are the sources of rice and wheat अब जो rice है यानि चावल और wheat यानि गेहूं जो चावल और गेहूं है वो हमें कहां से मिलते हैं you may have seen paddy and wheat filled with rows and rows of plants आपने खेतों में देखा होगा paddy होती है चावल की खेती और wheat होती है गेहूं की खेती खेतों के अंदर आपने चावल की और गेहूं की खेती को देखा होगा जो रो के अंदर लंबे लंबे कतारों में लगे होती है which gave us these grains जो ये grain का मतलब होता है अनाज हर जो भी चीज़ हमें खेतों से मिलती है जैसे गेहूं, चावल, वाजरा, मक्का ये सभी grains होते हैं तो ये grain हमें इस परकार से मिलती है and then there are food items like milk, eggs and meat which comes from animals अब तीसरे परकार का food item है milk, यानि दूद eggs, यानि अंडे meat, यानि मास ये हमें animals से मिलते हैं हमने यहाँ पर तीन परकार के food items किये जैसे fruits and vegetables ये हमें मिलते हैं जो ये food material है ये हमें मिलते हैं paid podo से second हमने किया wheat and rice ये हमें मिलते हैं field यानि खेतों में इनकी खेती की जाते है किसानों के दूआरा यानि इन्हें special उगाना पड़ता है तो ये हमें मिलते हैं खेतों से थर हमने किया milk, eggs and meat ये हमें मिलते हैं animals से next activity है activity 3 let us take the food items listed earlier and try to find out where they come from अब देखते हैं कि जो food items हमने उपर लिखी है उन में से ये खोजने कोशिश करते हैं कि ये हमें कहां से मिलते हैं the ingredients and their sources जो ये food items हैं इनके लिए जो ingredients हैं वो हमें किस प्रकार से मिलते हैं इसे हम खोजने कोशिश करते हैं कि इन ingredients का source क्या है some examples are shown in table 1.3 कुछ examples को 1.3 में show किया गया है and add more examples to this list इस list में more examples भी आप लिख सकते हैं यहां पर दो figure दिये हुए हैं figure A और B A के अंदर हम देख सकते हैं कि जो wheat है और जो rice है उसकी खेती इस प्रकार से की जाती है row के अंदर बीजो को लगा कर उनकी खेती की जाती है और जो figure B है इसके अंदर एक किसान अपनी रेडी के अंदर जब फसल पक जाती है तो उसकी उसको काट कर बोरियों में भर कर अनाज मंडी में बेचने के लिए लेकर जा रहा है अब देखते हैं table number 3 ingredients used to prepare food items and their sources यहाँ पर एक तरफ लिखा हुए food item दूसरी लाइन में लिखा हुए ingredients यानि वो food item किस किस चीजों से बने हुई है और उसके बाद लिखा हुआ है जो यह food items है इनके लिए source क्या है यहाँ पर first item ली गई है idli idli हमें idli के लिए जो ingredient है वो होते है rice उरद दाल salt and water जो rice है उसके लिए जो source है वो होता है plant उरद दाल के लिए आपको यहाँ पर लिखना है कि source क्या होता है salt का source क्या होता है और water का source क्या होता है second है इसके अंदर chicken curry जो chicken curry है उसको बनाने के लिए हमें chicken की spices की oil घी की और water की जरूरत होती है तो यहाँ पर chicken के लिए तो लिखा हुआ है कि यह animal से बिनते है spices का आपको बताना है oil और घी हमें plants और animal दोनों से मिलते है water का आपको बताना है अईसी तरी के से खीर के लिए milk, rice और sugar की जरूरत होती है इसमें से animal, milk हमें animal से मिलता है rice हमें plant से मिलता है आपको तिसरा बताने की sugar किस चीज़ से मिलता है तो आपको क्या करना है इनके बारे में पता लगाने के लिए आप internet का use कर सकते है या अपने किसी elder से या अपने teacher से पूछ सकते है कि इनको बनाने के लिए जी ingredients है, इनके sources क्या है ये आप अपने खुद से करकर देखे इससे आपकी knowledge भी increase होगी what do we conclude from activity 1.3 हम activity 1.3 से क्या conclusion निकालते है यानि क्या परिनाम निकालते है यानि इसका result क्या निकलता है conclude का मतलब होता है कि इसका result क्या निकाला हमने plants are the sources of food ingredients like grains, cereals, vegetables and fruits जो plants है वो grain, cereals, vegetables and fruits के लिए sources होते है यानि इन चारों का sources क्या है plant ये हमें plant से मिलती है animals provide us with milk, meat, products and eggs जो animal है वो हमें egg, meat, product and milk provide करवाते है cow, goat and buffalo are some common animals which give us milk जो गाएं है, बक्री है और भैस जिसे हम कहते है बखालों मतलब होता है भैस तो ये जो common animals है जिन से हमें milk मिलता है milk and milk products like butter, cream, cheese and curd are used all over the world जो दूद है और दूद से बनने वाले जितनी product है जैसे butter यानि मक्षन, cream, cheese यानि पनीर and curd ये सभी पूरी दुनिया के अंदर use किये जाते हैं can you name some other animals which give us milk क्या आप इन से अलग और animals बता सकते हैं जो हमें milk provide करवाते हैं तो ये भी आपको अपने आप से होजना चाहिए जो हमें इन से जाए दो ये ले लितना चाहिए ये पूर एली आपते हैं जो हमें ले ले चाहिए